Hello friends, how are you all and welcome to the channel crsinghsir. आज इस वीडियो के अंदर क्लास ट्वेल्थ का जो पेपर हुआ है अपने स्कूल में, इसका हम सेट बी सॉल्व करने वाले हैं। तो आपको पता होना चाहिए, आपने इसके ऊपर रोल नंबर इंडिकेट कर दिया होगा। साथ में आज जो डेट है वो 18 सितंबर है 2023। इसके बाद आपको पता होना चाहिए आपके पास आया है सेट बी। साथ साथ आप जो है हमारे टेलीग्राम जो चैनल है इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। साथ साथ व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं, जिस जिन दोनों का जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है। आगे हम स्टार्ट कर लेते हैं क्लास ट्वेल्थ का जो फर्स्ट जो आपके पास क्वेश्चन दे रखा है यह है Neanderthal man was followed by. Neanderthal जो मैन है उनको फॉलोड किया जाता है क्रो-मैग्नोन मैन के द्वारा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए यहाँ होमोसेपियंस की तीन जो है सब स्पीसीज होती हैं, निएंडरथल, क्रो-मैग्नोन और मॉडर्न मैन, ठीक है, जिसको हम होमोसेपियंस सेपियंस के नाम से जानते हैं। तो निएंडरथल के बाद कौन सी आती है, क्रो-मैग्नोन मैन। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दे रखी हैं, एसर्शन रीजन, क्वेश्चंस आपने पढ़े होंगे। अब एसर्शन कह रहा है ovulation is the release of egg, ovulation is the release of egg, बिल्कुल सही है। साथ साथ ovulation takes on the fourteenth day after fertilization, ठीक है। अब ओवुलेशन जो है फर्टिलाइजेशन के बाद जो है फोर्टीन्थ डे होता है, ये गलत है। मीन्स सिर्फ जो है इसमें एसर्शन सही है और रीजन आपका गलत है, ऑप्शन जाएगा सी के साथ। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, यहाँ भी टू स्टेटमेंट्स दे रखी हैं। फर्स्ट है हमारे पास in ripening of cheese insoluble proteins are cleaved to form peptides, soluble peptides की फॉर्मेशन करते हैं। तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर आंसर की अगर हम बात करें, यहाँ पर एसर्शन सही है और रीजन जो दे रखा है वो फॉल्स है। कैसे फॉल्स है अभी हम बात कर लेते हैं। आपको यहाँ पता होना चाहिए कि जो सॉल्यूबल हमारे पास पेप्टाइड्स होते हैं, बिल्कुल इनसे हमारे पास जो है इनकी फॉर्मेशन होती है, क्योंकि दूसरा ये कह रहा है कि जो रीजन के अंदर हार्ड जो चीज़ होती हैं, ठीक है, वो हमारे पास बनाई जाती है लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया से, लेकिन सॉफ्ट जो चीज़ होती हैं उनको राइपन जो है किया जाता है किससे, यीस्ट से और फंगी से। लेकिन ये कह रहा है कि इन दोनों की ही जो फॉर्मेशन है वो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया के द्वारा की जाती है, ऐसा नहीं है, इसलिए रीजन हमारे पास गलत है। और राइपनिंग चीज़ के लिए इनसॉल्युबल प्रोटीन्स का हम कुछ एक का यूज़ करते हैं, ठीक है, जिससे वो सॉल्युबल बन जाती है, ये बिल्कुल सही है। थर्ड जो क्वेश्चन है इसके अंदर जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, rhizobium forms nodules on the roots of leguminous plants. बिल्कुल यहां हम बात कर लेते हैं राइजोबियम की, तो राइजोबियम जो होता है हमारे पास वो फॉर्मेशन करता है बिल्कुल Roots of leguminous plants के अंदर। यहाँ पर हमारे पास दोनों ही सही हैं, लेकिन रीजन जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। रीजन क्या दे रखा है? Rhizobium fixes atmospheric nitrogen into the organic forms which is used by the plants as the nutrients. लेकिन आपको पता होना चाहिए राइजोबियम जो है बिल्कुल इसी को फिक्स नहीं करता, ये फिक्स इसको तब कर सकता है जब हमारे पास इसका एसोसिएशन डिफरेंट लेग्यूमिनस प्लांट्स के साथ होता है, ठीक है। तो only when they present inside the root nodules, ठीक है, तो ये तभी जो है रूट नोड्यूल्स के अंदर है तभी ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स कर सकता है। अगर ये रूट नोड्यूल्स के अंदर नहीं है तभी इसको फिक्स नहीं कर सकता। तो इसका एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं होगा, ऑप्शन जाएगा बी के साथ। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की। Silencing of a gene could be achieved through the use of, through the use of, ठीक है, साइलेंसिंग, जीन साइलेंसिंग हम किस लिए यूज कर सकते हैं? हम आरएनए आई के लिए यूज कर सकते हैं, एंटीसेंस आरएनए के लिए कर सकते हैं, इंटरफेरेंस के लिए और एंटीसेंस आरएनए के लिए। इसके द्वारा हम जीन साइलेंसिंग जो है इसको अचीव कर सकते हैं। आगे हमारे पास कुछ डिजीज दे रखी है। सबसे पहले तो हमें इन डिजीज को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। ए में क्या दे रखा है, बी में क्या दे रखा है, सी क्या है, डी क्या है, ई क्या है। तो इनको आइडेंटिफाई करने के लिए ए में हमारे पास चिकन पॉक्स है, दूसरा स्मॉल पॉक्स दे रखा है, उसके बाद मीजल्स हैं जो छोटे छोटे से दाने पूरी बॉडी के ऊपर हो जाते हैं। चिकन पॉक्स के दाने बड़े होते हैं और मीजल्स के दाने छोटे होते हैं। स्मॉल पॉक्स के अंदर फेस पे भी बहुत ज़्यादा दाने देखने को मिलते हैं, ये छोटी माता इसको कहते हैं। रिंग वॉर्म्स दे रखा है डी में और ई में दे रखा है एलिफेंटियासिस, ठीक है। तो ऑप्शन किसके साथ जाएगा? ऑप्शन जाएगा हमारे पास ए के साथ। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 7। कुछ बायो एक्टिव सबस्टांस दे रखे हैं, उनके रोल दे रखे हैं, तो आपने इन सबको मैच भी किया है। स्टेटिन जो होता है वो लोअरिंग ऑफ ब्लड कोलेस्ट्रॉल में मदद करता है। साइक्लोस्पोरिन ए इम्यूनोसप्रेसेंट एजेंट है। स्ट्रेप्टोकाइनेज हमारे पास रिमूवल, रिमूवल ऑफ क्लॉट्स में मदद करता है, और लाइपेज जो होता है ये रिमूवल ऑफ ऑयल स्ट्रेन्स में मदद करता है, ठीक है। तो ऑप्शन हमारे पास जाएगा डी के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a hereditary disease. Hereditary disease में से कौन सी नहीं है? तो आपको पता होना चाहिए सिस्टिक, इसमें जो सिस्टिक फाइब्रोसिस है क्रोमोसोम नंबर 7 जो है उसको अफेक्ट होता है और ये एक हेरिडेटरी डिजीज के लिए जो है यूज की जाती है। इसमें क्रिटिनिज्म जो है आपने देखा होगा, ड्वार्फिज्म जो होता है क्रिटिनिज्म होता है, ठीक है। इसके लिए हम क्रिटिनिज्म में जिसमें हाइट जो होता है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज होनी स्टार्ट हो जाती है। ये जरूरी नहीं है कि जरूरी नहीं है कि एक जनरेशन से दूसरी जो जनरेशन है उसमें ये ट्रांसफर हो। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चंस कुछ दे रखे हैं, तो इन क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए आ, हम आगे बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर है 9, हाउ मेनी एग्स, कितने एग्स जो है do you think were released by the ovary of a female dog which gives 6 birth to the puppies. अगर 6 पपी हो रहे हैं तो इसके लिए एग की जो रिक्वायरमेंट होगी वो 6 एग की रिक्वायरमेंट्स होगी, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि produce more than 1 ovum is released from the ovary at the time of the ovulation, ठीक है। तो एक से अधिक ये ओवम प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, जब ओव्यूलेशन की प्रोसेस होती है तो ये 6 जो है एग प्रोड्यूस करेंगे, जिससे हमारे पास 6 पपीज की फॉर्मेशन होगी।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं write the constituent of the biogas. Biogas के अंदर हम किस किस का यूज करते हैं? हम मीथेन का यूज करते हैं, सी ओ टू का यूज करते हैं, एच टू एस का यूज करते हैं और हम यूज करते हैं अमोनिया का। मीथेन जो होता है इसकी परसेंटेज 55 टू 70% होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की परसेंटेज 30 टू 45% होती है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है angiosperms bearing unisexual flowers are said to be the either, uh, monoecious और dioecious. Explain with the help of example each. आपको पता होना चाहिए मोनोसियस जो होते हैं इनके लिए हम यूज करते हैं जो बाइसेक्सुअल प्लांट्स होते हैं, कुकरबिट्स, कोकोनट और मेज। डायोसियस हम यूज करते हैं जो हमारे पास यूनिसेक्सुअल प्लांट होते हैं, या तो वो मेल है या फीमेल है। तो इसके लिए हम एग्जाम्पल यूज करेंगे पपाया एंड डेट पाल्म। ठीक है, एग्जाम्पल के साथ मैंने इनको बता दिया। नेक्स्ट है mark the odd on each of the, uh, each one of the following groups. Hind 3 दे रखा है, इकोराई 1 दे रखा है, साल 1 दे रखा है और साथ साथ हमारे पास दे रखा है यहाँ पर रॉप। तो आपको पता होना चाहिए इसके लिए, एक मिनट, एक मिनट, यहाँ इसका ये नहीं होगा क्योंकि आपको पता होना चाहिए जब हम, अ, यूज करते हैं, हम बनाते हैं P B R 322, ठीक है, तो इकोर 1, हिंद 3 और सालवन एंड, अ, P V U, P V S T, इन सब का तो हम यहाँ पर यूज करते ही हैं। 1 मिनट, हाँ जी, इसमें आपका जो आंसर जाएगा वो जाएगा आरओपी के साथ। क्यों? आरओपी जो होता है वो कोड्स फॉर प्रोटीन्स के लिए होता है, बाकी सारी की सारी जो है रेस्ट्रिक्शन साइट्स होती हैं जो पीबीआर 322 जो है इसके ऊपर प्रेजेंट होती हैं, जो कि एक क्लोनिंग वेक्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है जी, why can not DNA gain entry into the cell through the plasma membranes. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स के अंदर ये एंट्री क्यों नहीं कर पाता है? क्योंकि आपको पता होना चाहिए डीएनए जो होता है एक हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल्स होता है, लेकिन प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स जो होती है वो हाइड्रोफोबिक होती है। हाइड्रोफोबिक होने के साथ साथ वो लिपिड और प्रोटीन से बनी हुई होती है। अगर वो लिपिड्स और प्रोटीन से बनी हुई है, ठीक है, तो लिपिड्स जो होते हैं वो अलो ही नहीं करते हैं डीएनए को कि वो सेल मेम्ब्रेन्स के अंदर इंसर्ट हो पाए। ओके, तो नेक्स्ट हमारे पास है दो आपको पोस्टुलेट्स बतानी है ओपेरन एंड हेल्डेन मॉडल की, ठीक है, reference to the origin of life. तो आपको पता होना चाहिए लाइफ जो होती है, इन्होंने दो पोस्टुलेट्स दिए हैं, life originated from pre existing non organic molecules, जिसको हम आरएनए और प्रोटीन्स के नाम से जानते हैं, और लाइफ जो होती है वो प्रोसीड करती है किसको, केमिकल एवोल्यूशन को। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चंस दे रखे हैं जो कि हैं क्वेश्चन नंबर 15 है। तो 15 की अगर हम बात करते हैं, इन सब के आंसर्स जो है मैंने यहाँ पर राइज कर दिए। अगर हम इस वीडियो को ज़्यादा बड़ा करते हैं तो हमारे पास जो है टाइम जो है कम है, और इसका सॉल्यूशंस बाकी क्वेश्चंस का आपने कर भी लिया होगा, नहीं भी किया तो मैं सॉल्यूशंस आपको पूरा बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसको पूरे को सॉल्व भी कर लिया है, ठीक है। इसकी pdf आप जो है पा सकते हैं कहाँ पर, हमारे telegram channel पे आप इसकी pdf पा सकते हैं, ठीक है जी।
आगे हमारे पास एक क्वेश्चन और दे रखा है। यहाँ सबसे पहले जो है आप इसको स्टडी करेंगे और इन, अ, पार्ट्स को आप आइडेंटिफाई करेंगे, पी क्या है, क्यू क्या है, एस क्या है, आर क्या है, टी क्या है। तो इसमें आपको बताना है पी हमारे पास एरियोला है, लैक्टिफेरस डक्ट है क्यू, एम्पुला, मेमरी डक्ट और मेमरी एल्वियोलस। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं। Mammary glands are modified, mammary glands किसकी मॉडिफाइड होती हैं? स्वेट ग्लैंड की होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है identify the incorrect match. P की अगर हम बात करते हैं एरियोला है, ठीक है, तो इनकरेक्ट मैच हमारे पास क्या हो गया कि इसमें जो टी दे रखा है वो दे रखा है मेमरी एल्वियोली, लेकिन टी क्या है इसमें, ठीक है, टी के लिए हम इसमें यूज करते हैं एम्पुला रीजन का, ओके, नहीं हमारे पास लैक्टिफेरस डक्ट का है लेकिन मेमरी एल्वियोली नहीं है, तो ये ऑप्शन जाएगा डी के साथ। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं मेमरी, अ, जो डक्ट है expand to form lactiferous duct को ये बनाती है, ठीक है जी, वन मिनट, हाँ जी ओके एकदम। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, ये कह रहा है व्हाट इज एरियोला। एरियोला यहाँ पर यह दे रखा है, अ, पी पॉइंट्स के अंदर एरियोला को इंडिकेट कर रखा है। तो एरियोला क्या होता है, एक सर्कुलर पिगमेंटेड एरिया होता है of the skin around the nipple. Nipple के पास जो है डार्क कुछ एरिया देखने को मिलता है, इसको हम एरियोला के नाम से जानते हैं। कुछ एसर्शन रीजन वाला एक लास्ट क्वेश्चन इसके अंदर दे रखा है, ये कह रहा है size of breast depend on the amount of adipose tissue, बिल्कुल सही है। आगे हम बात कर लेते हैं the adipose tissue support the alveoli and the ducts, इन दोनों को सपोर्ट भी करता है एल्वियोली को और साथ साथ जो है, अ, हमारे पास डक्ट्स को, ठीक है। तो इसका आंसर किसके पास जाएगा, इसका आंसर जाएगा बी के पास। एसएसएन रीजन सही है, बट जो रीजन है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है किसका, अ, एसएसएन का, ठीक है, क्योंकि वहां ऊपर ये बात कर रहा है एडिपोज टिश्यू के बारे में और नीचे कह रहा है कि उसको ये सपोर्ट करते हैं, क्यों, लेकिन एडिपोज टिश्यू का हमारे पास कुछ एंजाइम्स को और सिक्रेट करना होता है, ठीक है, इसने सिर्फ जो एल्वियोलर डक्ट को सपोर्ट करने के लिए बोला है, इसलिए हमारे पास ऑप्शन जाएगा बी के साथ, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आपने कर लिए होंगे। ओके बेटा, इसकी pdf आप हमारे telegram channel से पास प्राप्त कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching this video.